Hey welcome to all my dear student, मैं मुकेश सर आप सभी का स्वागत करते स्टूडेंट आज के इस क्लास में। स्टूडेंट अगर आप सभी भी UP police constable 2024 के एग्ज़ाम की तैयारी करें तो यकीन मानिए स्टूडेंट आज के क्लास आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि स्टूडेंट आज की इस क्लास के अंदर हम लोग बात करने वाले जीके के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में, जो कि आप सभी का जीके का वायरल पेपर रहने वाला है। एंड स्टूडेंट मैं आप सभी के गारंटी देता हूं कि इस क्लास के अंदर से ऐसे बहुत सारे प्रश्न हैं जो कि आप सभी के एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जाएंगे, ठीक है ना, और सारे प्रश्न आप सभी के बिल्कुल एग्जाम वाला ही है। तो चलिए स्टूडेंट आज की इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि स्टूडेंट आप लोग देख पा रहे हैं कि सारे प्रश्न आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट एंड एग्जाम ओरिएंटेड लिया गया है। तो आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि क्लास को एंड तक आप सभी जुड़ देखिएगा। चलिए पहले प्रश्न को बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का पहला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है। पहला प्रश्न करें कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में न्यूनतम अनुसूचित जनजाति है। उत्तर प्रदेश के किस जिले में न्यूनतम अनुसूचित जनजाति है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का चित्रकूट, ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न कर रहा है कि अकबर का प्रसिद्ध मकबरा सिकंदरा में है, यह स्थान उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? यानी कि पूछा गया आप सभी का कि अकबर का प्रसिद्ध मकबरा सिकंदरा में है, जो यह उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है। अगर आप सभी को हर एक प्रश्न का आंसर पता होता है तो आप सभी सबसे पहले कमेंट बॉक्स में लिखिए, ठीक है ना, जिससे कि आप सभी का कॉन्फिडेंस लेवल हाई जाएगा कि यार मुझे इतना प्रश्न आता है। तो आप लोग सबसे पहले कमेंट बॉक्स में आंसर लिखिए, जिसके लिए आप सभी को पाँच सेकेंड का समय दिया जाएगा। चलिए फटाफट आंसर कमेंट बॉक्स में आप सभी लिखते रहिए, ठीक है ना। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी, यानी कि आगरा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का तीसरा नंबर प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा। तीसरा नंबर प्रश्न कह रहा है कि राज्य में अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या का कितना प्रतिशत है। पूछा जा रहा है कि राज्य में अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या का कितना प्रतिशत है। अब यहाँ पर बताइए आप सभी का इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 0.06 प्रतिशत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते उससे पहले स्टूडेंट आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप सभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास स्टूडेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। चलिए फोर नंबर प्रश्न यहाँ पर आप सभी से पूछा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में भोटिया जनजाति किन क्षेत्रों में निवास करती है? उत्तर प्रदेश में भोटिया जनजाति भोटिया जनजाति भोटिया जनजाति किस क्षेत्र में निवास करती है? तो फटाफट आंसर इसका आप सभी कमेंट बॉक्स में लिखिए कि क्या हो जाएगा। तो फोर का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पर्वतीय क्षेत्र में निवास करती है। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं। फाइव नंबर प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में न्यूनतम जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है? उत्तर प्रदेश में न्यूनतम जनजाति न्यूनतम जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का फाइव का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि नौरावत हो जाएगा। नौरावत सॉरी वन वन व न रावत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए, और आप सभी का आ, किस तारीख को एग्जाम है आप लोग थोड़ा सा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, ठीक है ना, क्योंकि आप सभी के लिए एक बेहतर से बेहतरीन क्लास लाने का प्रयास किया जा रहा है जो कि बहुत ही जल्द आने वाला है, जो कि आप सभी के एग्जाम ओरिएंटेड देखा जाए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। चलिए सिक्स नंबर प्रश्न की अशोक का अशोक का चौदहवा बृहद शिलालेख प्राप्त हुआ था, कहाँ से प्राप्त हुआ था? तो सिक्स का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि कालसी में प्राप्त हुआ था। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा कालसी। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं। आप सभी का सेवन नंबर प्रश्न यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है? तो सेवन नंबर प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश में ताम्रपाषाणकालीन संस्कृति के साक्ष्य किन जिले से प्राप्त हुए हैं? उत्तर प्रदेश में ताम्रपाषाणकालीन संस्कृति के साक्ष्य किन क्षेत्रों से प्राप्त हुए हैं? सेवन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मेरठ व सहान सहारनपुर से। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवन का। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं और आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लाइक भी करते रहिएगा, ठीक है ना। चलिए एट नंबर प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा, कर कि प्राचीन काल में सूरसेन महाजनपद की राजधानी कहाँ पर थी? प्राचीन काल में सूरसेन महाजनपद की राजधानी कहाँ पर थी? तो फटाफट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा।
तो एट का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि मथुरा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। आप सभी का नाइन नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि संगम नगरी, कुंभ नगरी, तीर्थराज तीर्थराज उत्तर प्रदेश के किस नगर के उपनाम है? किस नगर के उपनाम हो जाएगा? तो नाइन का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि प्रयागराज इलाहाबाद हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइन का। चलिए अगले प्रश्न को बात करते दस नंबर प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में थारू जनजाति की सर्वाधिक जनसंख्या है? उत्तर प्रदेश में पूछा जा रहा है कि किस जिले में थारू जनजाति की जनसंख्या सबसे अधिक है। दस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि गोरखपुर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते ग्यारह नंबर है कि श्री रंग श्री रामपुर में श्रीगिरी श्रीगिरी कृषि का प्रसिद्ध मंदिर है, कृषि का ऋषि का प्रसिद्ध मंदिर है। यह मंदिर उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? ग्यारह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि फारूखाबाद जिले में हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं। आप सभी का बारह नंबर प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा। तो बारह नंबर प्रश्न का रहा है कि गुप्तकालीन दशावतार मंदिर कहाँ पर प्राप्त हुआ था? तो बारह का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर हो जाएगा आप सभी का बारह का डी यानी कि देवगढ़ में हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं। आप सभी का तीसरा तेरह नंबर प्रश्न की राज्य की जौनसारी जनजाति के लोग निम्न में से किसकी पूजा करते हैं? तेरह का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि दुर्गा हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं। चौदह नंबर की राज्य में बिस्सू पंचोई आदियाई उत्सव किस जनजाति के द्वारा मनाए जाते हैं? जॉन जॉन सारा हो, सारी हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं। पंद्रह नंबर की उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश में भगवान श्री राम की जन्मभूमि अयोध्या किस नदी के किनारे पर बसा हुआ है? तो पंद्रह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि सरयू नदी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते सोलह नंबर प्रश्न की भूया व बुनिया नामक जनजाति राज्य के किस जिले में निवास करती है?
तो सोलह का आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि सोनभद्र जिला हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं आप सभी का सत्रह नंबर प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश की किस जनजाति द्वारा माघ खिचड़ी गुड़िया बजहर होली त्यौहार मनाए जाते हैं? ये भी क्वेश्चन आप सभी के काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो सत्रह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि थारू जनजाति हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं अठारह नंबर की प्राचीन काल में मथुरा किस जनपद की राजधानी था? तो फटाफट इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का सूरसेन महाजनपद की हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर अठारह का। चलिए अगले प्रश्न को बात करते उन्नीस नंबर प्रश्न है कि जौनसारी जनजाति द्वारा किए जाने वाला नृत्य कौन सा है? तो उन्नीस का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर डी यानी कि उपयुक्त सभी घुम घुमसू हो जाएगा, झेला हो जाएगा और रासो हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं ट्वेंटी नंबर है कि राज्य की राज्य की किस जनजाति का निवास स्थान बिजनौर जिला है? तो ट्वेंटी का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि महागिरी हो जाएगा, माहीगिरी हो जाएगा। चलिए ट्वेंटी वन नंबर की कुशीनगर किसकी राजधानी थी? तो कुशीनगर की बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का हो जाएगा मल्लो हो जाएगा, मल्लो ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं आप सभी का ट्वेंटी टू नंबर प्रश्न है कि महात्मा बुद्ध को महापरिनिर्वाण महापरिनिर्वाण किस स्थान पर प्राप्त हुआ था या स्थान पर हुआ था? तो ट्वेंटी टू का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि कुशीनारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का ट्वेंटी थ्री नंबर प्रश्न है कि करे कि उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनजाति कौन सी निवास करती है? तो फटाफट आप लोग आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए, ठीक है ना। करें कि उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनजाति कौन सी निवास करती है? तो ट्वेंटी थ्री का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी यानी कि थारू जनजाति हो जाएगी। चलिए अगला प्रश्न ट्वेंटी फाइव फोर नंबर की राज्य में कर्मा नृत्य किस जनजाति द्वारा किया जाता है? उत्तर प्रदेश राज्य में ही बात किया जा रहा है। तो हो जाएगा खरवार हो जाएगा। खरवार जाति से आपसी के एग्जाम में प्रश्न पूछे गए थे। अगला है कि उत्तर प्रदेश में किस जिले में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति संख्या प्रतिशत है? तो ट्वेंटी फोर का ट्वेंटी फाइव का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि लखीमपुर खीरी हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न आपसे ट्वेंटी सिक्स नंबर की राज्य की पठारी जनजाति का निवास जिला कौन सा है? ट्वेंटी सिक्स का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि सोनभद्र जिला हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न ट्वेंटी सेवन नंबर की उत्तर प्रदेश की किस जनजाति का वर्ण विभाजन हिंदुओं जैसा है? तो आंसर लिखिए कमेंट बॉक्स में आप लोग फटाफट, ठीक है ना। तो सत्ताईस का हो जाएगा आप सभी का बुक्सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है ट्वेंटी एट नंबर की राज्य के किस जिले में सहरिया जनजाति निवास करती है? ट्वेंटी एट का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ट्वेंटी एट का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि ललितपुर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि राज्य के किस जनजाति का संबंध किरात वंश से है? तो ट्वेंटी नाइन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि थारू जनजाति हो जाएगा। अगला प्रश्न है थर्टी नंबर की निम्न में से किस जनजाति की राज्य में सबसे कम जनसंख्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा स्टूडेंट आपसे भी कमेंट बॉक्स में देना है। एंड देखते हैं कितने स्टूडेंट इस क्वेश्चन का राइट आंसर कमेंट बॉक्स में दे पाते हैं। तो आज की क्लास को स्टूडेंट यहीं तक एंड करते हैं। आपसे क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपसे भी क्लास अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास स्टूडेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में student. Thanks for watching my class.